T20 विशोकब 2024 में भारतिय टीम ने सुपर 8 में अपनी जगह पक्की कर ली है जीत की हैट्रिक लगाते हुए भारतिय टीम ने बहतरी नंदाज में ये कारनामा कर दिखाया नसाओ के मैदान पर भारत और अमेरिका के बीच खेले गए मुकाबले में भारतिय टीम ने बहुती आसानी से साथ विक्टो से ये मुकाबला जीत लिया है और इसी के साथ सुपर 8 में भारत के एंट्री हो चुकी है टॉस जीत कर पहले गिंदवाजी करने का फैसला किया था कप्तार रोईश शर्मा ने और उनकी फैसले को सही साबित करते हुए अशदीप सिंग ने चार उवर में 9 रंदे कर 4 विकेट हार्दिक पांडिया चार उवर में 14 रंदे के 2 विकेट हासल किये और पूरी टीम 110 रंणों पे ओल आउट होगी हाला कि टारगेट चेस करने के वक्त पहले यूऔर में विराट कोली शून निपर आउट हो गये उसके बाद रोईश शर्मा भी कुछ खास नहीं कर पाए लेकिर सूरी कुमार यादव 49 गेंदे 50 रंद शिवम दुबे 31 रंद 35 गेंदे जिसके बदोलत भारती टीम ने ये मुकाबला आसानी से जीत लिया और इस जीत में थोड़ी मदद की है अमेरिका के गिंदबाजों ने जिन्हें स्टॉप क्लॉक रूल की वज़े से 5 रंद की पैनल्टी लगी और 5 रंद भारती टीम के खाते में जुड़े और भारत के पास अब 5 रंद की लीड हुई थी जिसके बदोलत उन्होंने आसानी से ये मुकाबला जीता अर्शदीप सिंग आज के मैन अब दे मैच रहे है और साथी उन्होंने कई ऐसे कारणामे किये जो अभी तक कोई भारती ये नहीं कर पाया था जैसे की T20 वर्लकप में पहले उवर की पहली गियंतर विकेट ले रहा साथी T20 विशोकप में भारत का बेस्ट स्पेल चार उवर पे नौर अंदे के चार विकेट हासिल करना ये भी अर्शदीप के नाम है आपको कैसी लगी ये वीडियो हमें कॉमेंट करके बताएं तब तक के लिए देखते रहें वनिड़ हिंदी